एक बार बिहार के मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र जैसे ही पटना के एयरपोर्ट पर उतरे तो उन्हें पहले से ही विधायकों ने घेर लिया। विधायकों ने घेर लिया, हंगामा शुरू कर दिया। हंगामा कुछ इस कदर बढ़ता है कि जो सुरक्षा में लगी हुई फोर्स थी वो, एयरपोर्ट की सुरक्षा में लगी हुई फोर्स वो, और साथ ही जो एयरपोर्ट पर पहले से ही लोग मौजूद थे वो भी एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं और हंगामा बढ़ने लगता है। नारेबाजी शुरू हो जाती है। नारेबाजी करने वाले भी कोई और नहीं थे, कांग्रेस के विधायक होते हैं, कांग्रेस के ही मंत्री थे और कांग्रेस के ही मुख्यमंत्री थे। वहाँ आसपास में खड़े हुए लोग ये समझ नहीं पा रहे थे कि आखिरकार अपनी ही सरकार के खिलाफ ये विधायक क्यों हंगामा कर रहे हैं। तभी एक विधायक जोर जोर से कहने लगता है कि बोवी हत्याकांड को बंद करा दीजिए। जिस तरह से आपके आईपीएस कुणाल किशोर जांच कर रहे हैं, यदि यही जांच करते रहे तो आपको अपनी कुर्सी गंवानी पड़ सकती है। बस इतना कहना था। तभी मुख्यमंत्री कहते हैं कि तुम चाहते क्या हो, क्या बात है? वो कहते हैं कि हम आपकी पुलिस से जांच नहीं कराना चाहते, बल्कि हम सीबीआई से जांच कराना चाहते हैं। बड़ी हैरान करने वाली बात थी, लोगों को पुलिस पर विश्वास नहीं था, सीबीआई से जांच करा रहे थे, वो भी केस को बिल्कुल अलग दिशा में मोड़ने के लिए। और वैसे ही होता है, मुख्यमंत्री की इस मामले में झुकाव होता है अपनी कुर्सी बचाने के लिए, जिस तरह से वो विधायक दबाव बना रहे थे, और इसके बाद फिर सीबीआई से जांच कराई जाती है और सीबीआई जांच करती जरूर है, लेकिन मुख्यमंत्री को फिर भी अपनी कुर्सी गंवानी पड़ जाती है। ये कहानी जो आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये कहानी वाकई बिहार की सबसे चर्चित कहानियों में से एक कहें तो गलत नहीं होगा। इस कहानी से कहते हैं कि यदि इस जो भूमिका इसमें बनाई गई थी, जो जो भूमिका भीड़ को दिखाई गई थी, यदि ये भूमिका नहीं दिखाई गई होती तो बिहार में लोकतंत्र हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता, ऐसी बातें कही जाती हैं। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है बिहार प्रदेश का एक शहर है पटना। दरअसल एक लड़की जो बेइंतहा खूबसूरत थी, बच्ची थी, ना उसके परिवार में कोई था, ना माँ ना बाप, कोई भी नहीं था। तभी एक कांग्रेस की नेता रही थी राजेश्वरी सरोज दास, उन्हें पता चलता है तो उन्होंने इस लड़की को गोद ले लिया, उसे बिल्कुल अपनी बेटी की तरह पाला, उसकी बहुत अच्छे से परवरिश की, उसको बहुत अच्छे स्कूल में दाखिला कराया। जैसे जैसे ये लड़की बड़ी हो रही थी वैसे वैसे इसकी खूबसूरती के चर्चे हो रहे थे। विद्यालय में पढ़ने जाए या फिर घर पर रहे या फिर कहीं भी रहे तो इसकी खूबसूरती लगातार दिनों दिन बढ़ती चली जा रही थी और इसी खूबसूरती की वजह से इसकी पहचान बढ़ने लगती है। साल 1973 में एक फिल्म आई थी बॉबी। बॉबी की हीरोइन और ये लड़की जिसका नाम रखा जाता है बेबी उर्फ श्वेता निशा। अब श्वेता निशा इतनी खूबसूरत कि लोग उसे बेबी ना कह के अब बॉबी कहने लगे, क्योंकि बॉबी फिल्म की जो हीरोइन थी उससे कहीं ना कहीं ये मैच करती थी। साल 1978 की बात है, इस लड़की की सचिवालय के अंदर, पटना के जो सचिवालय है उसमें नौकरी लग जाती है। जब ये नौकरी करने वहाँ जाती थी तो यहाँ पर बहुत सारे नेताओं का विधायकों का, मंत्रियों का, इनका आना जाना लगा रहता था। और इसी बीच में बताया जाता है कि एक विधायक से इनसे कुछ नज़दीकियाँ बढ़ जाती हैं। विधायक से नज़दीकी बढ़ती हैं तो उसके बाद फिर दूसरे विधायक से नज़दीकी बढ़ती हैं। दूसरा विधायक कहता है कि भी हमारी भी जान पहचान कराओ हम, तो इसी तरह से धीरे धीरे करके विधायकों की लाइन लग जाती थी। अब यहाँ पर विधायक बाकी कामों में कम और इस लड़की के इर्द गिर्द ज़्यादा दिखाई देते थे। इसकी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन अचानक ही एक खबर छपती है 11 मई उन्नीस सौ तिरासी को। दो अखबार होते हैं उस शहर के चर्चित अखबार आज और प्रदीप। जैसे इसमें खबर छपती है पता चलता है कि बॉबी की हत्या कर दी गई है और ये सूत्रों के हवाले से फ्रंट पेज पर खबर थी। शहर में हंगामा खड़ा हो जाता है। जैसे ही शहर में हंगामा खड़ा होता है वैसे ही पुलिस अलर्ट भी हो जाती है। और इस शहर यानी कि पटना में एसएसपी के तौर पर नियुक्त हुए थे अभी एक महीने पहले। घटना हुई है मई में और नियुक्ति पाई थी उन्होंने अप्रैल में। अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी में आईपीएस ऑफिसर कुणाल किशोर, बहुत ही तेज़ तर्रार और ईमानदारी के लिए मशहूर, किसी की भी ना सुनने वाले, काम जो भी होता था पूरी ईमानदारी से करते थे। अब चाहे सामने कोई विधायक हो, मंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, कोई भी क्यों ना हो। तो उनके ही साथियों ने कहा ऑफिसर के, यदि आपने इस मामले की निष्पक्ष जांच नहीं कराई तो मामला कहीं तूल ना पकड़ जाए, इसलिए आपको इसकी निष्पक्ष जांच करानी चाहिए। अब वो इस मामले की जांच पड़ताल के लिए, क्योंकि अखबार में खबर छपी थी, ये पता करते हैं कि क्या इस मामले में कोई मुकदमा दर्ज हुआ है, क्या कोई बात है, पता करने की कोशिश करते हैं कि बॉबी आखिर है कहाँ। तो बॉबी के बारे में पता करने की कोशिश की जाती है तो सचमुच ये बात सही थी कि वो मर चुकी थी। मरने वाली बात आती है तो घर में पता कराया जाता है तो पता चलता है कि वो मर चुकी है सात नहीं आठ मई दो उन्नीस सौ तिरासी को। इसका हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था I G I M S hospital के अंदर, और सुबह के चार बजे के आसपास उसने दम तोड़ दिया था। क्या वजह थी यही है, अब आईपीएस ऑफिसर जानना चाहते थे। उन्होंने पूछा कि आखिरकार हुआ क्या था, तो वही गोलमोल उन्हें जवाब देना शुरू कर दिया। अब इसी बीच में उनके पास दो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती हैं। बॉबी की दो पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी। एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट कहती थी कि ज़्यादा खून बहने से उनकी मौत हुई है, तो दूसरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट ये कहती थी कि उनको हार्ट अटैक हुआ है। हार्ट अटैक हुआ है, खून बहा है, ये बात समझ से परे थी। तभी आईपीएस ऑफिसर ने पूछा कि इस मामले में मुकदमा क्यों नहीं लिखाया गया। तो जो उनकी माँ होती हैं राजेश्वरी सरोज दास, वो कहती हैं कि मैंने मुकदमा नहीं लिखवाया है। वो कुछ कहने की स्थिति में नहीं थी, कंडीशन में नहीं थी, शायद बहुत ज़्यादा भयभीत थी, डरी हुई थी, और इसीलिए उन्होंने इस मामले में कोई मुकदमा नहीं कराया। तभी इन्होंने आईपीएस ऑफिसर ने पुलिस की तरफ से मुकदमा दर्ज कराते हैं और मुकदमा दर्ज कराने के बाद ये पता करते हैं कि आखिरकार वो लड़की है कहाँ। दरअसल वो क्रिश्चियन समाज से बिलोंग करती थी, तो इसलिए उसकी बॉडी को जलाया नहीं गया था, बल्कि एक कदम कुआं कब्रिस्तान था, वहाँ पर दफनाया गया था।
उच्च अधिकारियों से अनुमति लेने के बाद और खुद उन्होंने इसमें मिलकर इस लड़की की लाश को कब्रिस्तान से बाहर निकलवाया, उसका पोस्टमार्टम कराया। और पोस्टमार्टम जब रिपोर्ट आती है तो उस रिपोर्ट से पता चलता है कि उसकी ना तो खून बहने से मौत हुई है, ना ही उसको हार्ट अटैक हुआ है, बल्कि कोई जहरीला पदार्थ खाने से उसकी मौत हुई है। अब ये मौत क्यों हुई है, अब इसी की जांच पड़ताल की बात थी। यहाँ से एक टीम बनाते हैं। टीम बनाने के बाद जो सरकारी क्वार्टर होता है, क्योंकि जो सरोज राजेश्वरी हैं वो विधान परिषद की सदस्य हो जाती हैं और उन्हें सरकारी क्वार्टर मिला होता, वो सरकारी क्वार्टर में ही रहती थी, बेटी उनके साथ रहती थी। तभी वो सरकारी क्वार्टर में जाते हैं, उस जगह आसपास के लोगों से पूछताछ करते हैं। आसपास के दो लोग ऐसे मिलते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, वो कहते हैं कि सर यह हम लोगों का नाम तो सामने आना नहीं चाहिए, लेकिन कांग्रेस के एक दिग्गज नेता हैं जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं, राधा नंदन झा। तो राधा नंदन झा जो हैं उनके बेटे हैं रघुवर झा। रात को सात तारीख की वो आए थे और इसी बीच में उनकी तबीयत अचानक ख़राब होती है और यहीं से उन्हें I G I M S hospital में भर्ती कराया जाता है। वो खुद एक MLA की, खुद एक विधायक की गाड़ी से लेकर हॉस्पिटल जाते हैं। पुलिस वाले अब इस मामले की ओर पुख्ता से जांच करने लगते हैं। धीरे धीरे करके एक सूची तैयार की जाने लगती है, किसने मारा है, क्या है, क्या नहीं, कितने लोगों से संबंध है, कौन कौन आता है इस घर में, कौन कौन जाता है, कब आते हैं, कब जाते हैं, ये कब हॉस्पिटल अपनी जॉब पर जाती हैं, टाइपिस्ट की जॉब कर रही थी सचिवालय के अंदर। तो एक एक बारीकियों की जब पड़ताल कर रहे थे तो धीरे धीरे एक नाम सामने आने लगते हैं और ये बात फिर अब और नेताओं में फैलने लगती है। सबको लगता है कि कहीं बात खुल के सामने आई तो मेरा नाम भी आएगा, मेरा नाम भी आएगा। इसी बीच में अब इन सब लोगों ने 25 मई उन्नीस सौ तिरासी को जब ये मुख्यमंत्री बिहार के पटना के एयरपोर्ट से निकल रहे थे, तभी 42 विधायक, दो मंत्री इनका घेराव कर लेते हैं और कहते हैं कि इस मामले की जांच आप इस आईएएस ऑफिसर से, आईपीएस ऑफिसर से ना कराकर किसी और से कराइए, नहीं तो बात खराब हो जाएगी। तभी एक सहमति बनाई जाती है कि इस मामले की जांच सीबीआई से कराओ और सीबीआई से कराने के बाद लीपापोती करा देना, कोई इस बात को पूछने वाला नहीं है। लेकिन तब तक ये इतने सबूत जुटा चुके थे, इन्होंने लगभग बताया जाता है कि 100 नामों की सूची थी, उसमें ज़्यादातर विधायक थे, ज़्यादातर बड़े-बड़े नेता थे, ज़्यादातर ऐसे लोग थे जो पहले भी विधायक या मंत्री या नेता रह चुके थे। 100 ऐसे नामों की बिहार के यदि ये नाम सामने आते, यदि उनकी गिरफ्तारी होती तो वाकई अपना आप में एक भूचाल मच जाता, हड़कंप मच जाता। तभी इन विधायकों के घेराव के बाद मुख्यमंत्री खुद सतर्क होते हैं और वो सीधा फोन करते हैं आईपीएस ऑफिसर कुणाल किशोर को। वो कहते हैं कि एसएसपी साहब, क्या मामला है, क्या बात है, ये जो बॉबी हत्याकांड है ये क्या प्रकरण है। तभी इसमें वो कहते हैं कि सर आप जिस के बारे में बात कर रहे हैं, दरअसल इस मामले से आप दूर ही रहें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये दरअसल एक केस नहीं है बल्कि एक ज्वाला है, अग्नि है। यदि किसी ने भी इसके अंदर हाथ डालने की कोशिश की तो उसके हाथ झुलस जाएँगे, जल जाएँगे। आपने भी अगर हाथ डालने की इसमें कोशिश की तो आपके भी हाथ झुलस जाएँगे। जब ये बात मुख्यमंत्री सुनते हैं तो मुख्यमंत्री खुद परेशान से हो जाते हैं। उसने कहा कैसे? बोले कैसे मत छोड़िए, हालाँकि आपके चरित्र पे के जो है उस पर एक भी दाग नहीं है, लेकिन आपके दामन पर बहुत सारे दाग हैं, ऐसा ना हो कि बात कहीं ख़राब ना हो जाए। जब ये बात एसएसपी मुख्यमंत्री के बोलते हैं तो मुख्यमंत्री भी शांत हो जाते हैं और वो फ़ोन को रख देते हैं, कोई यहाँ बहसबाजी नहीं करते। और तभी मुख्यमंत्री सीधा लखनऊ यहाँ बात करते हैं दिल्ली में। दिल्ली में बात करते हैं सीबीआई जांच की। सीबीआई जांच की बात करते हैं, यहाँ से वो लिख के देते हैं और दिल्ली सरकार इस बात की अनुमति दे देती है। दरअसल ये मामला फिर पहुँच जाता है दिल्ली तक। उन दिनों प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, उन्होंने भी अपने विधायकों को शायद बचाने के लिए सीबीआई की जांच का आदेश हो जाता है और जांच का आदेश होने के बाद अब सरकार से कहाँ सीबीआई, कहते हैं कि सीबीआई तो वो बोलती है एक तोते की तरह जो सरकार कहती है। सरकार ने जो कहा अब सीबीआई ने वो वाली बात शुरू कर दी, लेकिन इनके पास पर्याप्त सबूत थे। एक तरफ ये सब चीज़ चल रही थी, पहली रिपोर्ट कुछ और कहती है, दूसरी रिपोर्ट कुछ और कहती है, तीसरी रिपोर्ट जो आईपीएस ऑफिसर कराते हैं वो कुछ और कह रही थी, यानी कि उन्होंने जहरीला पदार्थ खाने से उनकी मौत हुई थी और इसमें कई नेताओं के, विधायकों के नाम सामने आ रहे थे। इसी बीच में अब ये प्लान करते हैं इनकी गिरफ्तारी का, लेकिन सीबीआई के पास जांच पहुंचती है। सीबीआई इस मामले की अपनी तरफ से जांच करती है। सीबीआई दिल्ली में रहती है, पटना कभी नहीं पहुंचती और बिना पटना पहुंचे ही उन्होंने एक अपनी चार्जशीट दाखिल कर देते हैं, रिपोर्ट दे देते हैं और उस रिपोर्ट में साफ-साफ कहा जाता है कि इनकी दरअसल एक लड़के से अफेयर था, वो भी किसी से शादी करना चाहती थी। वो भी जब शादी करने के लिए बार-बार कह रही थी तो उस लड़के ने साफ इनकार कर दिया और इसी बात से वो नाराज़ होकर उसने अपनी ज़िंदगी को हमेशा हमेशा के लिए एक जहरीला पदार्थ खाकर ख़त्म कर लिया। जब ये वाली बात सीबीआई की जांच में सामने आती है तो सभी के सब लोग हैरान हो जाते हैं। खासकर सबसे ज़्यादा हैरानी होती है आईपीएस ऑफिसर कुणाल किशोर को, क्योंकि उनकी जो जांच थी उसमें कई नेता फंस रहे थे। कहते हैं कि मुख्यमंत्री ने ये सोचकर सीबीआई को जांच सौंपी थी कि मामला दब जाएगा, हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उनकी कुर्सी ज़्यादा दिन चल नहीं पाई। इस हत्याकांड में जो हुआ सो हुआ, लेकिन 14 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को मुख्यमंत्री को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। इससे भी बड़ी हैरानी वाली बात यह थी कि जो एक विपक्ष के नेता रहे थे कर्पूरी ठाकुर, उन्होंने भी पुलिस की इस जांच पर सवालिया निशान लगाए थे। उन्होंने भी हंगामा किया था, कहा था कि जो आईपीएस ऑफिसर ने जांच की है वो गलत है। ऐसा लग रहा था कि इसमें न केवल पक्ष बल्कि विपक्ष के लोग भी इस पूरी कहानी में शामिल थे।
ये कहानी कभी भी दुनिया के सामने नहीं आती यदि आईपीएस ऑफिसर ने इस लड़की की मां राजेश्वरी सरोज दास के पास ना गए होते, क्योंकि जैसे ही ये पता चलता है अखबार में खबर छपती है, अखबार में खबर छपने के बाद वो घर जाते हैं, घर जाने के बाद उनसे बातचीत करते हैं, कहते हैं कि तुम्हारी उम्र काफ़ी हो चुकी है, तुम्हारी लड़की की मौत हो चुकी है, वो मर चुकी है, क्या तुम अपनी बेटी को इंसाफ नहीं दिलाना चाहती? तभी वो रोने लगते हैं और रोते रोते सारी बात बताती हैं। एक एक बात बताते हैं कि कैसे रघुवर यहाँ पर आए थे, कैसे उन्होंने दवा दी थी, कैसे नकली डॉक्टर का इंतज़ाम किया, कैसे नकली पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तैयार की गई, सब कुछ जो उन्होंने था एक एक बातें बताई थी, कौन कौन लोग शामिल थे, कौन कौन उनके घर पे आते थे, ये हर एक बातें बता रही थी। वो बिल्कुल भी नहीं जानती थी कि एक टैप रिकॉर्डर है जो क्या उनके कुर्सी के बास में छुपाया गया है और वही टैप रिकॉर्डर के माध्यम से जब उन्होंने आईपीएस ऑफिसर ने इस मामले की जांच पड़ताल शुरू की थी तो वो लगभग सौ लोगों के नाम, सौ नेताओं के नाम सामने आए थे, जिसके बाद उनकी गिरफ्तारी होती, इससे कुछ होता, इससे पहले ही इस जांच की दिशा को पूरी तरह से बदल दिया गया था। बताया ये जाता है कि पटना से लेकर दिल्ली की सरकार तक इसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व थी, वो अपने विधायकों को, वो अपने नेताओं को बचाना चाहती थी। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। और जहां भी रहें आप अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।